आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमारे पास एक प्रश्न दिया हुआ है कि एक विमीय गति में पिंड के विस्थापन का मान तथा पिंड द्वारा तय की गई दूरी में क्या संबंध है। हमें बताना है कि जो हमारे पास एक विमीय गति होती है उसमें पिंड के विस्थापन का मान तथा पिंड द्वारा तय की गई दूरी में हमें संबंध बताना है, क्या होगा। तो पहले हम बात करते हैं कि एक विमीय गति, एक विमीय गति हमारे पास मतलब वो वन डायमेंशन मोशन होता है जिसको हम एक डी भी बोल देते हैं। अब हमारे पास मान लीजिए कोई पिंड है जो एक ही अक्ष के अनुदिश गति कर रहा है। मान लीजिए कुछ इस तरीके से, ये हमारे पास है एक्स अक्ष और ये हमारे पास है वाई अक्ष, एक्स अक्ष और ये हमारे पास है वाई अक्ष। अब हमारे पास कोई पिंड है जो गति कर रहा है एक्स अक्ष के अनुदिश, तो यहाँ से वस्तु गई है, मान लीजिए उसका प्रारंभिक बिंदु ए है, उसके बाद वो एक ही दिशा में गति करेगा क्योंकि वो एक विमीय गति हो रही है। उसके बाद वो बिंदु बी पर पहुँच जाता है, बी पर पहुँच गया। अब यहाँ पे हमने देखा कि इसके द्वारा तय किया गया विस्थापन कितना है। मान लीजिए यहाँ से इसका तय किया गया जो विस्थापन है वो हमारे पास x है, क्योंकि वो एक ही विमीय, एक ही एक विमीय दिशा में गति कर रहा है, तो यहाँ पे एक विमीय गति है, तो यहाँ पे इसका जो विस्थापन है हमारे पास वो x के बराबर है। विस्थापन है हमारे पास वो x के बराबर है। विस्थापन क्या होता है? दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, उसको हम विस्थापन बोलते हैं। और इस केस में हमारे पास दूरी क्या होगी? दूरी भी हमारे पास इस केस में x के बराबर होगी। दूरी भी हमारे पास इस केस में x के बराबर होगी क्योंकि वो एक विमीय गति है। तो एक विमीय गति के लिए जो विस्थापन होता है वही हमारे पास पिंड द्वारा तय की गई दूरी का मान होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दूरी में क्या संबंध है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि दोनों हमारे पास बराबर होंगे यदि वो एक डायमेंशन या वन डायमेंशन गति कर रहा है, या फिर हम बोल सकते हैं इसको एक विमीय गति। एक विमीय गति में पिंड के विस्थापन का मान पिंड द्वारा तय की दूरी के बराबर होता है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।